Hello students, today in this video we are going to learn kinds of conjunctions. आपने पिछले वीडियो में ये देखा था कि conjunctions क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। तो आप जानते हैं कि conjunction को सेंटेंस लिंकर भी कहा जाता है, क्योंकि ये ऐसे शब्द होते हैं जो शब्दों या वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं। शब्द noun, pronoun, verb, adverb, adjective कोई भी हो सकता है, सेंटेंस का कोई पार्ट हो सकता है, सेंटेंस हो सकता है, क्लॉज हो सकता है, फ्रेज हो सकता है। तो ये आपस में दो शब्दों, दो वाक्यों को जो जोड़ते हैं वो conjunction होते हैं, इसलिए इनको सेंटेंस लिंकर भी कहा जाता है। इनकी डेफिनेशन आप जानते ही हैं। A conjunction is a word which joins two or more than two words, phrases, clauses और सेंटेंसेस। ठीक है, या फिर Conjunctions are words that join clauses together to make sentences and show how the meanings of the clause relate to each other. जब हम दो सेंटेंस को आपस में जोड़ते हैं तो दो सेंटेंस जुड़ करके एक कोई अर्थ बनाते हैं, दो क्लॉज जुड़ करके एक सेंटेंस बनाते हैं, एक अर्थ बनाते हैं, एक मीनिंग बनाते हैं और दोनों क्लॉज का आपस में कोई ना कोई संबंध होता है, तो ये conjunction शो करते हैं। चलिए अब हम देखते हैं काइंड्स ऑफ conjunctions. इस वीडियो का महत्व तो यही है कि आपको ये बताना कितने प्रकार के conjunctions आप, अ, होते हैं। वैसे आप जानते हैं, परंतु इनको स्पेसिफिक करके हम एक एक करके आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले होते हैं Coordinating conjunctions, फिर Coordinating conjunctions के अंदर ही आते हैं correlative conjunction और दूसरे होते हैं subordinating conjunctions. अब इनको हम एक एक से देखेंगे। Coordinating conjunctions क्या होते हैं, कौन से होते हैं। तो Coordinating conjunctions आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। यहाँ कुछ हमने एक वर्ड लिखा है, आप ध्यान से देखें, फैन बॉयज। ये फैन बॉयज का मतलब क्या है, ठीक है। चलिए, तो फैन बॉयज में हर जो लेटर है वो कुछ ना कुछ conjunction बता रहा है, वो आपके सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ है। ये Coordinating conjunctions को जानने का एक सरल तरीका है, एक आसान तरीका है। ये Coordinating conjunctions जो होते हैं ये, ये दो समान रैंक के सेंटेंस या वर्ड्स को जोड़ते हैं। दो समान रैंक के subject subject, object object, verb verb, adjective adjective, दो समान रैंक के, इक्वल रैंक के, अ, सेंटेंसेस या वर्ड्स को ये जोड़ते हैं, इसलिए इनको Coordinating conjunctions कहते हैं। यहाँ पर For, and, Nor, but और yet, so, ये जो सात प्रकार के मेन रूप से हैं, इनको ही हम Coordinating conjunctions कहते हैं। An easy way to remember these six conjunctions is to think of the word fan boys. यदि फैन बॉयज को दिमाग में रखेंगे तो आपको सातों conjunctions, ये एक आसान तरीका है इनको याद रखने का। Each of the letters in this somewhat unlikely word is the first letter of one of the coordinating conjunctions. इसका हर फर्स्ट लेटर जो है वो कोई ना कोई conjunctions, Coordinating conjunctions को बताता है। F for A and, N nor, B but, O or, Y yet, S so. हमने कोशिश की है कि आप अच्छे से अच्छे और जल्दी शीघ्र याद रखें, इसलिए ऐसी ट्रिक आपको बताई जा रही है। फिर होते हैं correlative, correlative conjunctions. ये correlative conjunctions आते तो Coordinating conjunctions के अंदर ही हैं। इनको हम कुल मिला के कोऑर्डिन-, कोरिलेटिव को Coordinating conjunctions भी कहते हैं। तो इनके जो प्रकार हैं ये आपने बहुत पढ़े हैं, बहुत इंपॉर्टेंट भी होते हैं। इनके दो पार्ट होते हैं, ये आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, either or, neither nor, not only but also, both and, no sooner than, though, although, yet, hardly, scarcely, when, whether or, so as, such that. तो इस प्रकार के conjunctions correlative conjunctions होते हैं। फिर होते हैं subordinating conjunctions. Subordinating conjunctions इनको बोला जाता है जो आश्रित या दूसरे पर रहने वाले, यानी कि दो तरह के क्लॉज हम आपको अभी पढ़ाएँगे, जिसमें एक प्रिंसिपल होता है क्लॉज और दूसरा होता है subordinating क्लॉज। तो subordinating क्लॉज प्रिंसिपल क्लॉज पर डिपेंडेंट रहता है। सबॉर्डिनेट का मतलब ही होता है आश्रित या दूसरे पर रहने वाला। तो जो subordinating conjunctions हैं ये जिस क्लॉज के साथ जुड़े जाते हैं उसको ये सबॉर्डिनेट क्लॉज मिलकर के बना देते हैं। तो ये जो स्क्रीन पर आपको कुछ दिख रहे हैं ये वर्ड सभी subordinating conjunctions के हैं और क्लॉज का चैप्टर जब आप पढ़ेंगे तो ये आपके सामने आएँगे। इनको आप अभी से देखना शुरू कर दीजिए। As, because, since, if, though, although, that, before, after, till, until, unless, whether, lest, as if, in case, so that, as long as, as soon as, which, when, there, why, how, as though, etc. ये यहाँ पर, अ, वेयर, वेयर है, देयर नहीं है, थोड़ा सा करेक्ट करें आप, वेयर। तो ये जो है subordinating conjunctions कहलाते हैं क्योंकि आश्रित या दूसरे पर रहते हैं, ऐसे क्लॉज के साथ में ये जुड़ते हैं। तो सबसे पहले अब हम देख रहे हैं Coordinating conjunction. अभी हमने, हमने एक केवल आपको ये बताया है कि जो conjunctions होते हैं, जितने प्रकार के होते हैं, उनको हम कैसे डिवाइड करते हैं अलग-अलग श्रेणियों में। तो तीन तरह के आपने देखा, Coordinating conjunction, correlative conjunctions और subordinating conjunctions. अब सबसे पहले हम ले रहे हैं Coordinating conjunctions. तो ये क्या होते हैं Coordinating conjunctions?
ये, ये तो आपने देख ही लिया, ये सात प्रकार के जो हैं इनको हम कोऑर्डिनेटिंग में रखेंगे, फैन बॉयज के रूप में आप इनको याद रख सकते हैं। तो इनकी यदि हम डेफिनेशन दें तो ये क्या हो सकती है, हिंदी में बात करें तो जो शब्द एक ही स्तर या सेम स्टेटस और सेम रैंक, इक्वल रैंक के शब्दों, अ, वर्ड्स को जोड़ते हैं, शब्द समूहों, फ्रेजेस को जोड़ते हैं या क्लॉजेज को जोड़ते हैं, वो Coordinating conjunctions कहलाते हैं। द, तो आप देखें इसमें definition, the conjunction which joins two grammatical units of the same kind, एक ही प्रकार की दो ग्रामेटिकल यूनिट को जो जोड़ते हैं, जैसे हमने अंडरलाइन किया हुआ है नाउन नाउन से, नाउन को नाउन से जोड़ें, एडजेक्टिव एडजेक्टिव से जुड़ता है, एडवर्ब एडवर्ब से, क्लॉज क्लॉज से, फ्रेज फ्रेज से, सेंटेंस सेंटेंस से। तो इनको हम is called a coordinating conjunction. ये सभी the conjunction which joins two grammatical units of the same kind, that is noun noun, adjective and adjective, adverb and adverb, clause and clause, phrase and phrase, sentence and sentence is called a coordinating conjunction. तो यही आपको खास बात समझनी है और इसी बात को हम बार-बार समझाएँगे आपको। जैसे अब सेंटेंस से आप समझ लें, सेंटेंस है Tanu and Tanya were playing chess. Tanu और तान्या चेस खेल रहे थे। तो अब यहाँ तनु क्या है, नाउन है, तान्या क्या है, नाउन है, और दोनों ही सब्जेक्ट हैं। तो दो सब्जेक्ट दो नाउन को जोड़ा गया है और जिसने जोड़ा है वो conjunction कौन सा है, एंड। तनु एंड तान्या। तो तनु और तान्या दो नाउन को, दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ा गया है, ये Coordinating conjunction है। ठीक है, you and I are friends, तुम और मैं दोस्त हैं। तो यू क्या है, प्रोनाउन, आई प्रोनाउन। तो दो प्रोनाउन या फिर दो सब्जेक्ट भी कह सकते हैं, दो प्रोनाउन दो सब्जेक्ट को किसने जोड़ा, एंड ने, Coordinating conjunction ने। I like you and your sisters, तो यहाँ यू प्रोनाउन है, योर सिस्टर्स नाउन है, यानी कि प्रोनाउन और नाउन को जोड़ा गया है एंड से, और दोनों ही क्या है, ऑब्जेक्ट हैं, दोनों ही इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट हैं, कर्म है। तो किस प्रकार सब्जेक्ट सब्जेक्ट से जुड़ता है, ठीक है, आपने देखा ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट से जुड़ता है, इनको जोड़ने वाले Coordinating conjunction होते हैं। नाउन नाउन से, प्रोनाउन प्रोनाउन से, प्रोनाउन नाउन से, और फिर आखिरी में देखें आप ये sentence, Tanya and I went to Bhopal, Tanya और मैं भोपाल गए। तो तान्या नाउन है, आई प्रोनाउन है, और दोनों ही सब्जेक्ट हैं। तो सब्जेक्ट सब्जेक्ट से और नाउन प्रोनाउन से किस प्रकार Coordinating conjunction में जोड़ा गया है, यही बात आप देखें तो दो इक्वल रैंक वाली चीजें आपस में जुड़ती हैं।
My brother is poor and honest. अब यहाँ देखिए, मेरा भाई गरीब और ईमानदार है, तो यहाँ पर पुअर एडजेक्टिव है, ऑनेस्ट एडजेक्टिव है, परंतु इसको काय से जोड़ा गया है? BUT से। तो BUT coordinating conjunction है, पुअर एडजेक्टिव है और ये भी एडजेक्टिव, तो इक्वल रैंक वाले, ठीक है, एडजेक्टिव को एडजेक्टिव से जोड़ा। She speaks loudly and fluently. Loudly adverb है, फ्लुएंटली एडवर्ब है, same equal rank. The crocodile lives in water and on land. Crocodile जो मगरमच्छ होता है वो पानी और जमीन दोनों पर रहता है, तो इन वाटर, यहाँ पर इन वाटर फ्रेज है, ऑन लैंड ये एक फ्रेज है, तो दोनों फ्रेज को जोड़ा गया है, ठीक है, तो दो फ्रेज हो गए। Ranu is good but her brother is bad. तो एक सेंटेंस है रानू इज गुड, दूसरा है हर ब्रदर इज बैड, तो दो सेंटेंस को जोड़ा गया है, एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से, और किसने जोड़ा है? BUT ने। He is the student who lives in Delhi, ठीक है, तो यहाँ पर एक ये देखिए सेंटेंस को पूरा, he lives, he is the student who lives in Delhi and whose beloved lives in Bombay. वो स्टूडेंट है जो दिल्ली में रहता है और उसकी प्रेमिका बॉम्बे में रहती है। तो यहाँ पर दो क्लॉज को जोड़ा गया है, ठीक है, एक क्लॉज कौन सा है? हु लिव्स इन दिल्ली, दूसरा है whose beloved lives in Bombay. तो दो क्लॉज को जोड़ा गया है। तो adjective adjective, adverb adverb, phrase phrase, sentence sentence, clause को क्लॉज से जोड़े तो ये Coordinating conjunctions होते हैं। इसी बात को हम यहाँ लिख रहे हैं, आप राइट डाउन अपने कॉपी में कर सकते हैं। इन Coordinating conjunctions का प्रयोग हमेशा दो समान श्रेणी या दो समान कोटि, इक्वल रैंक इक्वल वर्ड्स, शब्दों, शब्द समूह जिसको फ्रेजेस कहते हैं, वाक्यांशों क्लॉजेज तथा वाक्यों सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए किया जाता है। अर्थात समान फंक्शन करने वाले शब्दों को जोड़ने के लिए किया जाता है। यानी एक ही तरह का जो फंक्शन कार्य करते हैं, एडजेक्टिव एडजेक्टिव से, एडवर्ब एडवर्ब से, तो उनको हम Coordinating conjunction से जोड़ते हैं। यहाँ देख लें आप, इसको बात को हमने यहाँ लिख भी दिया है, नाउन को नाउन से, नाउन को प्रोनाउन से, एडजेक्टिव को एडजेक्टिव से जोड़ते हैं, फ्रेज फ्रेज से, क्लॉज क्लॉज से, प्रोनाउन प्रोनाउन से, प्रोनाउन नाउन से, एडवर्ब एडवर्ब से, सेंटेंस सेंटेंस से। तो दो एक ही इक्वल रैंक वाली सेंटेंस को ये Coordinating conjunctions जोड़ते हैं। आगे आप देखें जितने भी conjunctions आप पढ़ेंगे जो परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हैं, either nor, neither nor, not only but also, इन सब में आप यही चीज़ देखेंगे, सेम रैंक वाली बात होगी, सेम रैंक के अनुसार ही इनके रूल चलेंगे, इनके नियम चलेंगे। तो अभी से आप इस चीज़ को समझते चलें। अब Coordinating conjunctions के कुछ प्रकार होते हैं। अभी हम Coordinating conjunctions की बात कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर जब हम प्रकार बता रहे हैं तो हमने फिर उनका जो Correlative conjunction है उनको भी इसमें ऐड कर लिया है। तो Coordinating conjunctions के जो प्रकार हैं या जिनमें कि कोरिलेटिव वाले हैं, either और neither और, वो भी जुड़ गए हैं। तो इनको हम चार प्रमुख प्रकारों से, चार प्रकारों में इनको बांटा गया है। आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है कौन-कौन से conjunction किस किस श्रेणी में आते हैं। तो सबसे पहले है कुमुलेटिव और कॉपुलेटिव conjunctions. इसमें and, both and, as well as, no less than, not only but also ये आते हैं। ठीक है, अभी हम बताएँगे इनको डिटेल में कि इनकी परिभाषा, इसको क्यों नाम दिया गया है। दूसरा है अल्टरनेटिव और डिसजंक्टिव conjunctions और either or, neither nor, otherwise, else, ये इसके अंतर्गत आते हैं क्योंकि ये अल्टरनेट बताते हैं। एडवर्सेटिव conjunctions होते हैं but, still, yet, nevertheless, whereas, while, only, ये इसके अंतर्गत आते हैं। इलेटिव conjunctions होते हैं तो For, therefore, so, consequently, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। चलिए अब एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले कुमुलेटिव और कॉपुलेटिव conjunctions, ये क्या होते हैं? वे Coordinating conjunctions जो एक स्टेटमेंट को दूसरे स्टेटमेंट से जोड़ने के लिए प्रयोग में आते हैं। ये हमने लिख दिया है स्टेटमेंट प्लस स्टेटमेंट, यानी कि एक स्टेटमेंट जुड़ता है दूसरे स्टेटमेंट से, तब हम इन conjunction का प्रयोग करते हैं। जैसे आप देखें and, बोथ एंड, ये जो लाल कलर से हैं ये सभी कुमुलेटिव और कोपुलेटिव conjunction हैं। तो एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से ये कैसे जोड़ रहे हैं ये आप देखें। मनोज इज ब्रिलियंट, ये एक सेंटेंस हो गया, स्टेटमेंट हो गया। And Tanya has a pleasant smile, Manoj होशियार है और तान्या की सुंदर मुस्कुराहट है। तो दोनों अलग-अलग सेंटेंस हैं, सेपरेट हैं, इंडिपेंडेंट हैं, पर इनको जोड़ा किसने? And ने। तो दो स्टेटमेंट को जोड़ा गया है। He was both fined and imprisoned, उसको जुर्माना भी हुआ और जेल भी हुई। As well as देख लें आप, Tanmay as well as Tanya was present there. ठीक है, तो दो अलग-अलग बातों को, स्टेटमेंट को जोड़ा गया है। No less than, I like you no less than him, मैं तुम्हें उससे कम पसंद नहीं करता। Not only but also, she was not only foolish but also obstinate. Obstinate माने होता है जिद्दी। तो इस प्रकार से दो स्टेटमेंट को ये जोड़ते हैं, ठीक है, परंतु सेम रैंक वाले। दूसरा होता है अल्टरनेटिव और डिसजंक्टिव conjunctions. ये दो अल्टरनेटिव का आपस में जोड़ते हैं। अल्टरनेटिव माने विकल्प, आप जानते हैं। वे Coordinating conjunctions जो दो अल्टरनेटिव्स, दो विकल्पों के बीच में चॉइस देने के लिए प्रयुक्त होते हैं। चॉइस दी जाती है, जब अल्टरनेटिव दिए जाते हैं दो में से कोई एक काम के लिए, तो इसको हम अल्टरनेटिव और डिसजंक्टिव Conjunctions कहते हैं। यहाँ पर और ही मस्ट वीप और ही विल डाई, वो रोएगी या मर जाएगी, एक काम होगा। आई इधर और इधर शी इज मैड और शी फेंस मैडनेस, या तो वो पागल है, मैड है, या पागल बनने का नाटक करती है, बहाना करती है। फेंस माने नाटक करना, बहाना करना। Neither nor, neither he nor they write a letter. Otherwise या एल्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। वॉक केयरफुली, सावधानी से चलो, अन्यथा यू विल फॉल, तुम गिर जाओगे, या कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिर जाओ। एल्स का मतलब ये होता है। तो ये अल्टरनेट बताते हैं दो चीज़ों में से, तो दो एक अल्टरनेटिव को दूसरे अल्टरनेटिव से जोड़ने वाले, एक विकल्प दूसरे विकल्प में चॉइस बताने वाले होते हैं ये अल्टरनेटिव Conjunctions. तीसरे होते हैं एडवर्सेटिव Conjunctions. इसमें वे Coordinating conjunctions जो दो स्टेटमेंट्स के बीच में क्या बताते हैं, अपोजिशन या कंट्रास्ट, विरोध या अंतर। जब दो स्टेटमेंट के बीच में देखो जोड़ते तो हैं दोनों को, पर जोड़ने के साथ में ये क्या करते हैं, ये विरोध भी बताते हैं या कंट्रास्ट, अंतर का भाव भी एक्सप्रेस करते हैं। इसलिए इनको हम एडवर्सेटिव Conjunctions कहते हैं, क्योंकि ये एडवर्स इफेक्ट देते हैं। जैसे देखें, but he is poor indeed but his character is spotless. ठीक है, तो वह वास्तव में गरीब है, फिर भी वो करेक्टर उसका स्पॉटलेस है, बेदाग है। तो एक तो आइडिया एक्सप्रेशन ये हो गया कि वो वास्तव में गरीब है, दूसरा एक्सप्रेशन ये है कि उसका चरित्र बेदाग है। तो दोनों को BUT जो है, BUT बता रहा है उनमें कंट्रास्ट कि एक काम है फिर भी ऐसा है। ठीक है ना। Still yet she was annoyed, still या येट दोनों में से कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शी केप्ट क्वाइट, वह चिड़ी हुई थी फिर भी वो चुप रही। नेवरदीलेस इसका मतलब होता है तथापि। He had no chance of success, उसके सफल होने के चांस नहीं थे। नेवरदीलेस परंतु ही ट्राइड, उसने प्रयास किया। तथापि, तथापि उसने प्रयास किया। नेवरदीलेस ही इज रिच, वह अमीर है। Nevertheless he refuse to help him, तथापि उसने उसकी मदद करने से मना नहीं किया, मना किया। ठीक है, तो ये दोनों ही आपस में कंट्रास्ट बताते हैं, तो दो सेंटेंस में ये एडवर्सेटिव होते हैं। वेयर एज वाइल, ये सभी इसी में अंतर्गत आते हैं एडवर्सेटिव में। शी इज ब्यूटीफुल, वह सुंदर है। वेयर एज वाइल इनमें से कोई एक हम यहाँ लगा सकते हैं, वेयर एज लगाएं या वाइल लगाएं, तो यहाँ ऑब्लिक लगा दें। हर फ्रेंड्स आर अगली, वो सुंदर है परंतु फिर भी उसके दोस्त बदसूरत हैं। ओनली है, she was all right only she was exhausted, ठीक है। However he was not a sincere, however he got promotion, वो सिंसियर था फिर भी उसको प्रमोशन मिला, तो ये कैसे भी करके उसको प्रमोशन मिला। तो ये सेंटेंस हमको कंट्रास्ट बताते हैं। और ये अगला अगला जो Coordinating conjunction का प्रकार है वो है इलेटिव, या इसको हम इन्फरेंशियल conjunctions भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, इस तरह के conjunctions द्वारा ऐसे वाक्यों को जोड़ा जाता है जिनमें एक वाक्य दूसरे वाक्य का इन्फरेंस परिणाम है। तो इस प्रकार के conjunctions इलेटिव conjunctions कहलाते हैं। इनमें हम परिणाम निष्कर्ष का भाव व्यक्त करता है एक स्टेटमेंट दूसरे स्टेटमेंट से। जैसे फॉर है, something has broken for I have heard a splash. Therefore है, you worked hard therefore you secured good marks. So या कॉन्सिक्वेंटली फलतः परिणाम स्वरूप इसका अर्थ होता है। यू आर इन पावर, तुम पावर में हो, सो यू आर रेस्पेक्टेड, इसलिए तुम्हारा सम्मान होता है। पावर में नहीं होते तो सम्मान नहीं होता, तो पावर में हो इसलिए आदर होता है। तो परिणाम स्वरूप ये तुम्हारा ये परिणाम है, यानी ये निष्कर्ष है। तुम पावर में हो इसलिए निष्कर्ष ये है कि तुम्हें सम्मान मिलता है, पावर में नहीं होते तो सम्मान नहीं मिलता। इसके बाद आते हैं हमारे Subordinating conjunctions. Subordinating conjunctions क्या होते हैं, ये आश्रित वाली बात है। इसमें जो प्रकार होते हैं वो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं, as, because, since, if, though, although, that, before, after, till, until, unless, whether, lest, as if, in case, so that, as long as, as soon as, which, when, where, ये वेयर है यहाँ पर, वाई, हाउ, ये आप इनको देख लें। तो इस प्रकार के ये conjunctions Subordinating conjunctions के अंतर्गत आते हैं। इनको हम आश्रित या दूसरे पर रहने वाले conjunctions कह सकते हैं। इनकी डेफिनेशन ये हो सकती है, आपके सामने है। The conjunction which joins a subordinate clause to a principal clause is called a subordinating conjunctions. यहाँ दो शब्द आपको आ रहे हैं, ये आप समझें इस बात को। ऐसे conjunctions जो सबॉर्डिनेट क्लॉज को प्रिंसिपल क्लॉज से जोड़ते हैं वो Subordinating conjunction कहलाते हैं। ठीक है, तो एक सबॉर्डिनेट क्लॉज हुआ, दूसरा प्रिंसिपल क्लॉज हुआ। तो सबॉर्डिनेट क्लॉज प्रिंसिपल क्लॉज से जुड़ता है तो ये Subordinating conjunction का काम होता है। या subordinating conjunctions joins a clause to another, एक क्लॉज को दूसरे क्लॉज से जोड़ा जाता है, on which it depends for its full meaning, जिस पर कि ये अपने अर्थ के लिए पूरी तरीके से निर्भर रहता है।
उससे ये जुड़ता है, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्लॉज का जो, जो प्रिंसिपल क्लॉज या जिसको मेन क्लॉज रहते कहते हैं, उस पर ये डिपेंड रहता है सबऑर्डिनेट क्लॉज अपने पूरे अर्थ के लिए। इस बात के लिए हम इन दोनों को समझाते हैं। प्रिंसिपल क्लॉज या मेन क्लॉज जिसको हिंदी में बोलेंगे तो क्या होगा, प्रधान वाक्यांश, क्लॉज माने वाक्यांश होता है, या प्रधान उपवाक्य, वाक्यांश या उपवाक्य। इस तरीके से हम दो फ्रेज या दो ये क्लॉज जो है, ये प्रिंसिपल क्लॉज क्या होता है, वह क्लॉज जो पूर्ण अर्थ रखता है, मतलब जिसका अपने आप में पूर्ण अर्थ रखता है, इसको किसी दूसरे की जरूरत नहीं रहती, ये अपने आप में इंडिपेंडेंट रहता है, अर्थात अपने अर्थ के लिए दूसरे क्लॉज जो सबऑर्डिनेट क्लॉज को कहते हैं पर निर्भर नहीं करता है। प्रिंसिपल क्लॉज कहते हैं या मेन क्लॉज कहते हैं, इसे इंडिपेंडेंट क्लॉज भी कहते हैं। तो अलग-अलग नामों से हम इसको जानते हैं। ये क्लॉज का चैप्टर जब आप पढ़ेंगे तो ये आपको समझना ही पड़ेगा। प्रिंसिपल क्लॉज, मेन क्लॉज क्या होते हैं। वह क्लॉज जो पूर्ण अर्थ रखता है, अर्थात अपने अर्थ के लिए दूसरे क्लॉज पर निर्भर नहीं करता है, प्रिंसिपल क्लॉज कहलाता है। फिर होता है सबऑर्डिनेट क्लॉज, इसको हम आश्रित डिपेंडेंट कहते हैं। वह क्लॉज जो पूर्ण अर्थ नहीं रखता है, अर्थात अपने अर्थ के लिए प्रिंसिपल क्लॉज पर निर्भर करता है, इसे सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं। इसे डिपेंडेंट क्लॉज भी कहते हैं, क्योंकि ये अपने अर्थ के लिए प्रिंसिपल क्लॉज पर डिपेंड रहता है, निर्भर रहता है। तो ये दो क्लॉजेज को जो जोड़ते हैं वो subordinating conjunctions कहलाते हैं, और सबऑर्डिनेट conjunction से आगे जो क्लॉज जुड़ता है वो सबऑर्डिनेट क्लॉज कहलाता है। चलिए यहाँ देखें आप, Ram is happy because he has got a prize. ठीक है, राम खुश है बिकॉज, क्योंकि उसको इनाम मिला है। तो यहाँ पर बिकॉज ने जोड़ा है दो क्लॉज को, एक है राम इज हैप्पी और दूसरा है he has got a prize. ठीक है, तो यहाँ बिकॉज से जो ये जुड़ा हुआ है ये subordinating क्लॉज है, और राम इज हैप्पी, राम खुश है, ये प्रिंसिपल क्लॉज है, इसको किसी दूसरे क्लॉज की जरूरत नहीं है। ठीक है, परंतु उसको इनाम मिला है, ये किस चीज के लिए इनाम मिला है, क्या है, क्या, तो वो प्रिंसिपल क्लॉज पर डिपेंडेंट है। I will give you freedom, ये सुभाष चंद्र बोस का एक नारा है, I will give you freedom if you give me blood, तुम मुझे खून दोगे तो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, उसी के लिए सेंटेंस बना है ये। तो I will give you freedom if you give me blood, तो ये इफ तो हुआ subordinating conjunction, और इफ से जुड़ा हुआ वाक्य हुआ सबऑर्डिनेट क्लॉज, और पहले वाला हुआ प्रिंसिपल या मेन क्लॉज।
Mohan said that he could not come, ठीक है, तो ये दैट से जुड़ गया है। I shall stay until he returns, ये अंटिल से जुड़ गया है। दे सैंग सॉन्ग्स, ये वाइल से जुड़ गया है। तो यहाँ because, if, that, until, while, ये Subordinating conjunctions हैं, ठीक है। तो सबॉर्डिनेट क्लॉज अपने आप में स्वतंत्र यूनिट नहीं होती है, एक बात आपने ये जानी। ये अपना अर्थ पूरा करने के लिए दूसरे क्लॉज पर डिपेंड करती है, ठीक है, इसलिए इसे डिपेंडेंट क्लॉज भी कहते हैं। ज-, अब फिर जिस क्लॉज पर ये डिपेंड करता है वो क्लॉज प्रिंसिपल क्लॉज कहलाता है, ठीक है। तो इन वाक्यों से आप समझ गए कि इनमें जो क्लॉज, जो clause because, if, that, until, while से प्रारंभ हुए हैं, ये सबॉर्डिनेट क्लॉज हैं, ठीक है। और ये जो because, it, that, until, while हैं, ये Subordinating conjunctions हैं। अब आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। चलिए अब हम अगली चीज देखते हैं, काइंड्स ऑफ Subordinating conjunctions. अब ये जो Subordinating conjunctions होते हैं जिनके बारे में हमने आपको जानकारी दी, इनके कुछ प्रकार होते हैं, तमाम रहते हैं, ये बहुत से होते हैं, इसलिए इनको बांटा गया है। तो conjunctions of time, conjunctions of cause और reason, conjunctions of result for consequence, ये और कॉन्सिक्वेंस है, फॉर नहीं है, इसमें एफ को काट दें। Conjunctions of purpose, conjunctions of condition, conjunctions of concession और contrast, conjunctions of comparison, conjunctions of extent और मैनर। तो ये कुछ, अ, प्रकार हैं जो कि Subordinating conjunctions के होते हैं। अब हम इनको भी एक एक करके देखेंगे। तो conjunctions ऑफ टाइम जो पहला है, ये, अ, किस, ये क्या दिखाता है? देखिए, हमने ये बात तो बता दी कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं अब, Subordinating conjunctions के प्रकार। तो इनसे जो जुड़ेगा वो सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज रहेगा। तो वे Subordinating conjunctions जो एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम को इंट्रोड्यूस करते हैं, एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम को बताते हैं, अ, समय को बताते हैं, यानी ये conjunction समय के संदर्भ में प्रयुक्त होते हैं। तो ये इनके प्रकार आपके यहाँ स्क्रीन पर देखें, when, whenever, till, until, ये जो प्रकार हैं, till, until, before, after, as soon as, ये समय को बताने वाले conjunctions हैं। Since, while, as long as, ये सभी conjunctions ऑफ टाइम हैं, अ, Subordinating conjunctions हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम एग्जाम दे रहे हैं, आप देख लें examples. When I went to school the peon was going to his house. जब मैं स्कूल गया तो, अ, प्यून जो है चपरासी वो घर जा रहा था, ठीक है। तो ये समय की बात करते हैं, ये सभी conjunction समय को इंडिकेट करते हैं कहीं ना कहीं कि जो वर्ब है, क्रिया, उसका टाइम क्या है होने का। It happened when I was in Mumbai, ये हुआ जब मैं मुंबई में था। I have been searching her since I met her, ठीक है।
Many things have happened since I saw you. तो इस तरह के एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं जब ये सभी टाइम को बताते हैं। Manoj went to his home after he completed his work. काम खत्म होने के बाद मनोज अपने घर गया। The doctor came after the patient had died. ये इस तरह के सेंटेंस आपने पढ़े ही होंगे। मरीज के मरने के बाद में डॉक्टर आया। You should complete the work before you go to cinema. तो आफ्टर हुआ, बिफोर हुआ, ये सेंटेंस जो है, he had died before he reach thirty, तीस साल की उम्र पे पहुंचने से पहले ही वो मर गया। Make a while the sun shines, I will, ये कहावत है, इसको आप याद रखें। I will start the business as soon as I get the licence. जैसे ही मुझको लाइसेंस मिला मैंने बिजनेस शुरू, मैं बिजनेस शुरू करूंगा जैसे ही मिलता है। I will leave as soon as you come. तो ये सभी सेंटेंस में जो conjunction है, लाल कलर से जो लिखे हुए हैं, ये सभी conjunction subordinating conjunctions के ही प्रकार हैं। He will stay in office until you reach there. हम आपको मैक्सिमम उदाहरण देते हैं ताकि आप अच्छे से अच्छे इन conjunctions को समझें। Wait here till until I return. His name will, uh, live so long as, so long as, uh, the world last. जब तक दुनिया है तब तक उसका नाम रहेगा। वैसे कहावत आपको याद हो, एक के बाद एक नारा लगाया जाता था इंदिरा गांधी के बारे में, अ, जब तक सूरज चांद रहेगा इंदिरा तेरा नाम रहेगा, इस तरह के सेंटेंस। तो जब तक यानी कि ये टाइम को शो करते हैं, समय को बताते हैं। She found it as she was walking to school, she comes to me whenever she needs my help. ये सभी whenever, as, as long as, ये सभी आपको सेंटेंस की प्रैक्टिस से पता लगेगा किस प्रकार से समय बताते हैं। अब हम आते हैं conjunctions ऑफ कॉज और रीजन। जो conjunctions रीजन, ये, ये ऐसे subordinating conjunctions होते हैं जो एडवर्ब क्लॉज ऑफ कॉज या रीजन को, अ, इंट्रोड्यूस करते हैं। ये conjunctions वाक्य में कोई कार्य है, उस कार्य के कार्य का कारण क्या है, कॉज या रीजन के संदर्भ में ये बात करते हैं। जो एज, बिकॉज, सिंस, ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। I telephoned to her brother as she was not available in office. ठीक है ना, तो मैंने उसके भाई को फोन किया। अब देखिए, I telephone to her brother, मैंने उसके भाई को फोन किया। क्यों किया? As she was not available in office, क्योंकि वो ऑफिस में अवेलेबल नहीं थी, उपस्थित मतलब उपलब्ध नहीं थी, मिली नहीं। तो कारण, रीजन क्या है, ठीक है। As he was not there, चूंकि वो वहां नहीं है, नहीं था। I spoke to his sister, तो मैंने उसकी बहन से बात की। She is allowed to enter as she is invited by us.
I can't buy this car since it is very costly. ठीक है, मैं ये कार नहीं खरीद सकता हूँ क्योंकि ये महँगी है। ही इज़ क्राइंग, वह रो रहा है, because someone has stolen his purse, क्योंकि उसका पर्स किसी ने चुरा लिया है। तो ये रीज़न बताते हैं कि वो रो क्यों रहा है, क्यों कॉस्टली है, ये सब बातें जो हैं आप समझेंगे वाक्यों से। Conjunctions of result for consequence, ये अगले conjunctions होते हैं जिनमें कि हम रिजल्ट या कॉन्सिक्वेंस, परिणाम की बात करते हैं। तो ये एक Subordinating conjunctions जो एडवर्ब क्लॉज ऑफ रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंस को इंट्रोड्यूस करते हैं। यहाँ से आप एडवर्ब क्लॉज की भी समझ रहे हैं थोड़ा-थोड़ा, तो आप क्लॉज के बारे में भी थोड़ी जानकारी आप लेते चल रहे हैं। ये एक अच्छी बात है और आप अभी से कुछ सीख लेंगे तो आगे ये कठिन चैप्टर में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो परिणाम या रिजल्ट के संदर्भ में जो बात करते हैं, ऐसे conjunctions इस प्रकार के कहलाते हैं। अब देखिए इसमें कौन-कौन से प्रकार हैं। So dot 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 that, such dot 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 that, that, ये जो conjunction होते हैं, हमने यहाँ पर, अ, हेडिंग के नीचे conjunction लिख दिए हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं और फिर हमने उदाहरण दिया है। तो the tea is so hot that I can't drink it, चाय इतनी गर्म है कि मैं पी नहीं सकता हूँ। He was so intelligent that he won the first prize, वो इतना होशियार था कि उसको फर्स्ट, फर्स्ट प्राइज मिला, जीता उसने। She spoke in such a loud voice that everyone could hear her well, वो इस प्रकार की तेज आवाज में उसने बात की, बोली कि हर कोई उसकी, उसको अच्छे से सुन सकता था। She is such a nasty girl that you can't rely on her. तो इस प्रकार के so that, such that, that वाले conjunctions इसके अंतर्गत आते हैं। अब देखें conjunctions ऑफ पर्पज, जिनसे कि कोई उद्देश्य का पता लगता है, कोई, अ, लक्ष्य, वाक्य में पर्पज को व्यक्त करने के लिए इन conjunction का प्रयोग होता है कि उसका उद्देश्य क्या है उस काम को करने का। तो ऐसे होते हैं conjunction that, so that, in order that, lest, ये बताते हैं कि उसका पर्पज क्या है काम को करने का। We eat that we may live, ठीक है, हम खाते हैं ताकि हम जी, हम, ताकि हम जी सकें। शी केम हेयर, वो यहाँ आई, क्यों आई? सो दैट, ताकि, पर्पज क्या था उसके आने का? She can discuss the plan, ताकि वो डिस्कस, प्लान को डिस्कस कर सके। ही वर्कड हार्ड, उसने कठोर मेहनत की, क्योंकि पर्पज क्या था? ताकि ही माइट पास, वो पास हो सके। रन फास्ट, तेजी से दौड़ो, क्यों, क्यों दौड़ो? You should miss the train, कहीं ऐसा ना हो कि तुम ट्रेन को मिस कर दो। Walk carefully lest you should fall, यहाँ पर ये याद रखें आप, लेस्ट के बाद हमेशा शुड का प्रयोग होता है फिल इन द ब्लैंक्स के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, चीज़ है, इसको आप याद रखें। लेस्ट के बाद आपको फिल इन द ब्लैंक्स आता है तो आपको शुड मॉडल वर्ब का ही प्रयोग करना है, मस्ट या और किसी का प्रयोग नहीं करना है, ये रूल है। He is working hard in order that he can succeed. वो कठोर मेहनत करता है क्योंकि, ताकि वो सफल हो सके। तो ये आप conjunctions ऑफ पर्पस समझे। अब देखते हैं conjunctions ऑफ कंडीशन, यानी जहाँ पर शर्त वाली बात होती है, कोई कंडीशन लगी होती है कोई काम को होने की, शर्त के लिए ये conjunction का प्रयोग होता है। If, unless, provided, provided that, that, supposing, as if, ये इत्यादि जो conjunction होते हैं वो कंडीशन वाले conjunctions, अ, होते हैं। ये subordinating conjunction जो एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन को इंट्रोड्यूस करते हैं। ही विल डिसमिस यू, वो तुमको डिसमिस कर देगा, नौकरी से निकाल देगा। If you are late again, यदि तुम फिर से लेट आए आते हो। He will help you if you ask him, वो तुम्हारी मदद करेगा यदि तुम उससे कहते हो। You can not succeed unless you work hard, तुम सफल नहीं हो सकते हो जब तक कि तुम कठोर मेहनत नहीं करते हो। She can not be pardoned unless she confesses her fault, वो क्षमा नहीं की जा सकती, उसको क्षमा नहीं किया जा सकता जब तक कि वो अपनी गलती स्वीकार न करे। तो ये में कंडीशन है कि क्षमा करने की, पार्डन करने की कंडीशन है कि वो अपनी गलती माने। सफल होने की कंडीशन है कि वो कठोर मेहनत करे। मदद करने की कंडीशन है कि वो उससे बात करे, और डिसमिस करने के लिए यदि वो लेट आता है। तो हर चीज़ की कंडीशन है, शर्त है। She behaves as if she were mad, वो व्यवहार करती है मानो तो वो पागल है, पागल थी, ऐसा व्यवहार करती है। I agree to these terms, मैं इन शर्तों को, शर्तों से सहमत हूँ। प्रोवाइडेड या प्रोवाइडेड दैट, इसका अर्थ होता है बशर्ते, बशर्ते कि यू एग्री टू माइन, तुम मुझसे सहमत होते हो। तो अब प्रोवाइडेड का मतलब ही बशर्ते होता है, यानी कि जिसमें शर्त है, कंडीशन है। I will pay your dues provided you allow proper discount, ठीक है ना, तुम मुझको ये डिस्काउंट दोगे तो मैं तुम्हारे सारे ड्यूज चुका दूँगा। He will be penalised provided that the charges are proved, ठीक है, यदि उसके आरोप सिद्ध होते हैं तो वो, आ, उस पर पेनल्टी लगेगी या उस पर जो, जो भी उसको जुर्माना लगेगा, बशर्ते कि वो अपने चार्ज, उसके चार्ज सिद्ध होते हैं। Supposing you won a lottery, what would you do, यदि तुम लॉटरी जीत गए सपोज करो तो फिर क्या होगा। तो कंडीशन ये है कि लॉटरी जीते, ठीक है ना। तो हर सेंटेंस में कंडीशन दिख रही है। यहाँ देखें conjunctions ऑफ कंसेशन और कंट्रास्ट, ये सेंटेंस, ये subordinating conjunctions जो एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंसेशन और कंट्रास्ट को इंट्रोड्यूस करते हैं, इनको हम ये कहते हैं।
इन conjunction का प्रयोग, मतलब कंसेशन माने आप समझ रहे हैं ना, रियायत, छूट, कोई रियायत या कंसेशन की बात होती है। तो इस तरह के though, although, yet, notwithstanding, however, ये जो conjunction होते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। He is poor yet he is trustworthy, वह गरीब है फिर भी वो विश्वसनीय है। I shall not meet her through though she comes, मैं उससे नहीं मिलूँगा हालाँकि वो आती है। तो यहाँ पर कंसेशन है। Although she is intelligent, she is simple, I didn't support him, however I didn't oppose him. ठीक है, मैंने उसका सपोर्ट नहीं किया हालाँकि मैंने उसका विरोध किया। He passed the exams notwithstanding he was not fully prepared. तो ये सभी सेंटेंस में हमको कंट्रास्ट नजर आता है। अब आता है conjunctions ऑफ कंपैरिजन। ये तो आप डिग्री के स्ट्रक्चर में हम वीडियो आपको जारी कर चुके हैं, बहुत कुछ पढ़ चुके हैं आप। तुलना करने वाले वाक्य, as as, so as, then के वाक्य। तो यहाँ सेंटेंस आपको दिख रहे हैं, he is as weak as your brother, वह उतना ही कमजोर है जितना तुम्हारा भाई। एज वीक एज की जगह एज स्ट्रॉन्ग एज हो सकता है, एज वाइज एज हो सकता है। He is as intelligent as his brother, वो उतना ही होशियार है जितना कि उसका ब्रदर। तो ये कंपेरिजन, तुलना बताने वाले conjunctions होते हैं, एज एज, सो एज। ठीक है, she is not so intelligent as her mother, she likes me no less, no less than you, he is taller than you, he loves me as much as you. तो ये सभी कंपैरिजन बताने वाले conjunctions हैं, इनसे तुलना का भाव होता है। फिर है आखिरी, आप समझें इसको, conjunctions ऑफ एक्सटेंट और मैनर, यानी ये ऐसे conjunctions होते हैं जो किसी काम करने का ढंग या तरीका बताते हैं। कार्यविधि यानी किसी काम को करने की उसकी किस तरह से कोई काम व्यक्ति कोई काम को करता है, उसका मैनर क्या है, ढंग क्या है। तो as, as though, so far as, according as, ये conjunction इसके अंतर्गत आते हैं। He was speaking the truth so far as I could जज, ठीक है, तो वो सच बोल रहा था जहाँ तक मैं जज कर सकता था। He acted upon as he was instructed, उसने इस तरीके से काम किया जैसे जैसा उसको इंस्ट्रक्ट किया गया, मैनर ढंग बताया गया, जैसा उसने किया जैसा उसको बताया गया। He protested as though he were in opposition, man will reap as they sow, ठीक है। He choose the candidates according as they were fit. ये सभी सेंटेंस में हमको मैनर और ढंग दिख रहा है। इसके बाद आते हैं Correlative conjunctions, जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं। ये सभी जो दो पार्ट में होते हैं ये Correlative conjunctions होते हैं। Correlative conjunctions ये पेयर के रूप में होते हैं, युग्म के रूप में इनका उपयोग होता है। और इनकी भी खास विशेषता ये होती है कि इसमें हम दो पार्ट को, जैसे कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, एक एक नाउन को दूसरे नाउन से जोड़ते हैं, प्रोनाउन से जोड़ते हैं, एक प्रोनाउन दूसरे प्रोनाउन से जुड़ता है, एक एडजेक्टिव दूसरे एडजेक्टिव से, वर्ब वर्ब से, एडवर्ब एडवर्ब से, फ्रेज फ्रेज से, सब्जेक्ट सब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट से, और एक कॉम्प्लीमेंट को दूसरे कॉम्प्लीमेंट के जोड़ने के लिए इन conjunctions का प्रयोग किया जाता है। तो ये Correlative conjunctions होते हैं। जैसे आप सेंटेंस देख रहे हैं, either you or your classmates have stolen my book. अब या तो तुमने या तुम्हारे क्लासमेट ने मेरी किताब चुराई है। तो यहाँ पर यू है प्रोनाउन और योर क्लासमेट है नाउन, ठीक है। तो प्रोनाउन और नाउन यानी एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट से जोड़ा है, तो एक हिस्सा दूसरे हिस्से को जोड़ता है, परंतु इक्वल कैटेगरी इनकी होती है। जैसे sentence sentence, subject subject, pronoun, adverb adverb, इस तरीके से। You can neither read nor write, यहाँ एक वर्ब को दूसरे वर्ब से यानी दो वर्ब को जोड़ रहा है नॉर, ठीक है ना, नाइदर नॉर से जोड़ा गया है दो वर्ब को। She is not only intelligent but also laborious. तो यहाँ आप देख रहे हैं कि एडजेक्टिव है इंटेलिजेंट, लेबोरियस, ठीक है। वह न केवल इंटेलिजेंट है बल्कि वो मेहनती भी है। तो एडजेक्टिव हैं दो, इंटेलिजेंट और laborious. She is both teacher and writer, तो वो शिक्षक भी है और लेखिका भी है। तो यहाँ पर दो कॉम्प्लीमेंट हैं। No sooner did my wife enter the kitchen than the cook stood up. जैसे ही मेरी पत्नी ने किचन में प्रवेश किया और जो कुक था वो खड़ा हो गया। तो एक सेंटेंस है my wife enter the kitchen, दूसरा है द कुक स्टूड अप, दोनों सेंटेंस को जोड़ा गया है, ठीक है, किससे, no sooner देन से। तो यहाँ correlative conjunctions no sooner than है। दो ही इज पुअर, हालाँकि वो गरीब है, येट ही इज ऑनेस्ट, फिर भी वो ईमानदार है। तो एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से जोड़ा गया है। The principal has appointed neither him nor me. Principal ने न तो उसे अपॉइंट किया न मुझे अपॉइंट किया। तो यहाँ दो ऑब्जेक्ट है, दो कर्म है, एक तो है हिम और एक है मी, एक है हिम और एक है मी। तो दो ऑब्जेक्ट को जोड़ा गया है, काय से जोड़ा गया है, नाइदर नॉर से। She would rather die than beg, तो वुड रैदर देन ये conjunction का उपयोग हुआ है, इसमें दो वर्ब को जोड़ा गया है, ठीक है। वो भीख मांगने से ज़्यादा तो मरना पसंद करेगा। तो इस प्रकार से आपने देखा तीनों प्रकार के conjunction आपने देखे, Correlative conjunction, Coordinating conjunction और subordinating conjunctions. Coordinating conjunction के अंतर्गत ही कोरिलेटिव आते हैं। तो आपने प्रिंसिपल क्लॉज, मेन क्लॉज भी समझे, क्लॉज के बारे में भी आपको बहुत जानकारी मिली।
आप आगे पढ़ते रहिए, M.P.english classes से जुड़ते रहिए, आपको नई नई जानकारी हम देंगे। आपकी इंग्लिश के सारे कठिन से कठिन जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी चुटकियों में ख़त्म कर देंगे। आपको ये वीडियो पूरा अच्छा लगा होगा, धन्यवाद। यदि आपने M.P.english classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब एक ही बार करना है, सब्सक्राइब करना फ्री है, सब्सक्राइब करना सरल है। आपके मोबाइल में वीडियो के नीचे लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है, उसको आप इसको टच करेंगे तो इसको टच करते ही ये वाइट कलर में बदल जाएगा और वाइट कलर में बदलते ही ये सब्सक्राइब चैनल आपका हो चुका है। बगल में बेल आइकॉन है, घंटी, इसको आप टच करेंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे। इसमें सबसे ऊपर का जो ऑप्शन है ऑल, इसको आपको दबाना है। इसके दबाते ही फ़ायदा आपको ये होगा कि मैं जैसे ही नया वीडियो बनाऊंगा ग्रामर का या आपकी बुक का, वो तुरंत आपके मोबाइल स्क्रीन पर नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाएगा और आप तुरंत उस वीडियो को देख सकते हैं, देख करके लाभ ले सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका थैंक यू, धन्यवाद।